कहानी की शुरुआत होती है कब्रिस्तान को दिखाने से, जहाँ एक लड़का Arbie अपनी दोस्त के साथ था। तभी अचानक चारों तरफ से मुर्दों के डरावने से हाथ बाहर निकलने लगते हैं, पर इस चीज पर उनका ध्यान नहीं जाता। तभी एक आदमी भी यहाँ आ गया था उन्हें परेशान करने के लिए, जो चीज Arbie की दोस्त को अच्छी नहीं लगती, इसलिए वो दोनों यहाँ से चले जाते हैं। उनके जाने के बाद ये आदमी दोनों के छोड़े हुए कपड़े उठा लेता है, पर तभी अचानक एक मुर्दे का हाथ जमीन से निकलकर उस आदमी को पकड़ लेता है और बुरी तरह नोच कर उसकी जान ले लेता है, जिससे उसके मुँह से बहुत सा खून निकलने लग गया था। साथ ही वो हाथ भी कपड़े उसे लेकर वापस जमीन में जा चुका था। अगले दिन बहुत सारे लोग एक होटल के बाहर प्रोटेस्ट एहतजाज कर रहे थे, जिस होटल में Chicken मुर्गी के गोश्त से बनी चीजें बेची जाती थी, जैसे कि Fast-food वगैरह। लोग प्रोटेस्ट में ये कह रहे थे कि Chicken बीमारी वाला है, उसमें कोई खराबी है, या तो महफूज Chicken की चीजें बनाओ वरना ये होटल बंद करो, हमने नहीं खाना Chicken. अब उनके इस प्रोटेस्ट में Arbie भी शामिल हो जाता है और नारेबाजी करने लगता है। तभी उसकी नजर दो लड़कियों पर जाती है जो एक दूसरे के साथ अजीबोगरीब हरकतें कर रही थी। तब Arbie करीब जाके देखता है कि उनमें से एक लड़की उसकी दोस्त Wendy है। वो जैसी Wendy से बात करने वाला था कि तभी बीच में Wendy की दोस्त आ जाती है, जिसे देख वो समझ गया था कि ये अपने दोस्त के साथ मिलकर मुझे धोखा दे रही है। उसे गुस्सा आ जाता है, इसीलिए वो Chicken के खिलाफ प्रोटेस्ट को छोड़कर होटल के अंदर जाता है और वहाँ के मैनेजर से जॉब मांगने लगता है। कहता है कि मैं कुछ नहीं जानता, कैसे भी करके कोई भी नौकरी हो मुझे दे दो। मैनेजर उसे काउंटर की जॉब पर रख लेता है। अब मैनेजर वहाँ पड़े बॉक्स में अजीब तरह के अंडे देखता है। इस बारे में वो सभी वर्कर से पूछता है, पर किसी को भी इस बारे में नहीं पता था। तभी बाहर से एक आदमी काफी डरा घबराया अंदर आता है, सबको कहता है कि जल्दी करो, बहुत बड़ी मुसीबत आने वाली है, अपनी अपनी जान बचाकर निकलो यहाँ से। पर किसी को भी उसकी बातें समझ नहीं आ रही थी। लेकिन हैरत, अगले ही पल वो नॉर्मल होकर Chicken खाने के लिए ऑर्डर करता है। अब क्योंकि होटल खुल गया था तो सभी कस्टमर्स अंदर आना शुरू हो गए थे। होटल में एक सेहतमंद आदमी अपने लिए Chicken सैंडविच का ऑर्डर देता है, जिस पर सारे वर्कर्स उसका सैंडविच तैयार करने में लग जाते हैं। इसी बीच उस अजीब से बॉक्स में से वो अंडा उसके सैंडविच में गिर गया था, पर किसी का भी उस पर ध्यान नहीं जाता। वो आदमी फिर बगैर सोचे समझे उस अंडे को खा जाता है, पर अगले ही पल उसका पेट खराब हो गया था, दर्द हो रही थी, इसीलिए वो फौरन वॉशरूम में आ गया था। तभी Arbie से मिलने उसकी दोस्त Wendy आती है और कहती है कि तुम क्या कर रहे हो, चलो मेरे साथ, छोड़ो इस काम को, नहीं देना तुमने इस होटल का साथ। पर Arbie उसकी एक नहीं सुनता और कहता है कि तुम जो भी कहो पर मैं तो यही काम करूंगा। तभी इधर Wendy की दोस्त भी आ जाती है, उसे जलाने के लिए Arbie उसे कहता है मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ Wendy, समझा करो मुझे। Wendy उसकी इन हरकतों की वजह से नाराज होकर यहाँ से चली जाती है। उधर वॉशरूम में वो सेहतमंद आदमी अभी भी खाता ही जा रहा था। अचानक फिर उसका जिस्म बदलने लगता है, उसके जिस्म से सारी चर्बी पिघलकर खत्म होती जा रही थी, जिससे अब वो एक काफी पतला इंसान बन गया था। लेकिन ये सब होने से उसका पूरा जिस्म खून से भर गया था, साथ ही वॉशरूम भी। अब हम समझ पाते हैं कि ऐसे इस आदमी के साथ वो अंडा खाने की वजह से हुआ है। काफी देर से क्योंकि वो बाहर नहीं आया था तो Arbie उसे चेक करने आता है और हम देख पाते हैं कि वो आदमी पतला होकर काफी खुश है। लेकिन अंदर आकर Arbie वॉशरूम की हालत देखकर काफी दंग रह जाता है, क्योंकि हर तरफ उस आदमी का खून ही खून पड़ा था। वो काफी घबरा जाता है और जल्दी से मैनेजर को ये सब दिखाने के लिए यहाँ लेकर आता है। मैनेजर भी ऐसी हालत देखकर पूरी तरह घबरा गया था और उल्टा उसे ही यहाँ की सफाई करने के काम में लगा देता है। तब Arbie खुद ही बगैर किसी की मदद लिए गाने गाते हुए सफाई करना शुरू कर देता है। खैर थोड़ी देर बाद इस होटल का मालिक यहाँ आता है और ये देखकर काफी हैरान रह गया था कि इतने सारे लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। हालांकि वो उनसे बात करने की कोशिश भी करता है पर कोई भी उसकी एक नहीं सुनता। वो उनका गुस्सा ठंडा करने के लिए गाना गाकर डांस कर कर मनाने की कोशिश करता है, पर वो लोग अभी भी जिद पर अड़े हुए थे। अब अंदर एक कुक वर्कर Chicken को ग्राइंडर मशीन में डालकर पीस रहा होता है। वो भी खड़ा ही था कि तभी कोई चीज पीछे से उसे धक्का मारती है। वो सीधा ग्राइंडर मशीन में गिरता है। इस वजह से उसके जिस्म के सैकड़ों टुकड़े कट कट के बाहर गिरते हैं। साथ ही इतना खून भी निकला था कि उस कमरे में रखी गई सारी चीजें और दीवारें खून से भर जाती हैं। और भी जब एक कमरे में था तो वहाँ वो एक आदमी को देखता है जिसने बहुत बड़े साइज का मुर्गी वाला सूट पहना हुआ था। उसे देख वो काफी डर जाता है। जो देख वो आदमी अपना मुर्गी वाला सूट हटाता है और हम जान पाते हैं कि इस आदमी का नाम भी Arbie है, जिसे हम बड़े Arbie के नाम से बुलाएंगे, और ये भी इस होटल में ही काम करता है। दोनों एक दूसरे से बातें करती है और उनकी दोस्ती हो जाती है। फिर होटल का मालिक जब किचन में आता है तो हर तरफ खून ही खून देखकर काफी घबरा गया था, पर जब उसे ये बात पता चलती है कि कुक लड़की की ग्राइंडर में पिसने से मौत हो गई है तो उसे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता और वो मैनेजर को कहता है कि ये बात किसी को भी पता नहीं लगनी चाहिए, आगे समझता कि हमारे काम पर इसका बुरा असर न पड़े। और अब तुम सब लोग जल्दी करो, इस जगह को साफ करो और अपने अपने कामों पर लग जाओ, कुछ नहीं हुआ यहाँ पर। इसी बीच यहाँ Arbie भी आ गया था और कुक लड़के के बारे में पूछने लगता है। तब होटल का मालिक चुपके से मैनेजर को इशारा करता है कि चुप, बिल्कुल कुछ नहीं बताना इसे, समझ गए ना। लेकिन जब Arbie ग्राइंडर मशीन के पास उसके जिस्म के टुकड़े देखता है तो समझ आता है कि ये लोग छुपा रहे हैं, कुक की मौत हो गई है, पर उनकी ही तरह उसे भी खास फर्क नहीं पड़ता। तभी इधर एक वर्कर आकर Chicken का बड़ा वाला पीस उठाकर अपने साथ ले जाता है। Arbie के पास एक आदमी आता है, वो अपने साथ गोश्त मिलाया था और उसे बर्गर बनाने के लिए कहता है। तब Arbie खुद ही उसके लिए बर्गर बनाने के लिए चला जाता है। वो जैसे बर्गर पूरी तरह तैयार कर लेता है तो हैरत, बर्गर में कुक लड़के की आत्मा आ गई थी, जो Arbie को इस जगह की सच्चाई बताने लगता है कि इस वक्त जहाँ ये होटल है पहले यहाँ कब्रिस्तान हुआ करता था और कुछ वक्त पहले यहाँ पर बहुत सारे chickens को भी दफनाया गया था और तभी से लोगों का मानना है कि उन सभी chickens की आत्माएं इंसानों की आत्माओं से मिल गई हैं और अपना बदला लेने के लिए बेचैन है कब से, क्योंकि इंसान मुर्गियों के साथ इतना बुरा सलूक जो करते हैं, बेरहमी से उन्हें चीर फाड़ करके। और ये बात को भी पता चल चुकी थी कि मुझे भी एक मुर्गी की आत्मा नहीं मारा है, तो अब वो बाकियों की मदद करना चाह रहा था। अब उसकी ये बातें Arbie को समझ नहीं लगती, तो वो बर्गर उसे वार्न अलर्ट करता है कि यहाँ से भाग जाओ क्योंकि Chicken में सचमुच खराबी है और बहुत जल्द Chicken में एक ऐसा वायरस आने वाला है जिसे खाकर हर कोई Chicken ज़ॉम्बी बन जाएगा। मतलब आधा वो ज़ॉम्बी होगा और आधा हिस्सा उसका मुर्गी जैसा होगा। उसकी इन बातों पर अब Arbie को यकीन होने लगा था। पर तभी होटल का मालिक यहाँ पर बहुत सारे रिपोर्टर्स को ले आता है और अपना बिजनेस बढ़ाने के लिए होटल की तारीफें करने लगता है। पर रिपोर्टर इतनी गंदी खून में लथपथ जगह को देखकर मुंह बनाने लगती है। पर जैसे उसकी नजर Arbie की बनाई बर्गर पर जाती है, वो बगैर सोचे समझे उठाकर उसे खा जाता है। और वो वर्कर जो Chicken का बड़ा वाला पीस लेकर गया था, अचानक वो पीस फूलने लगता है क्योंकि उसमें हलचल हो रही थी। वो फिर वर्कर पर हमला करके उसके जिस्म का एक टुकड़ा ही अलग कर देता है, जिससे तेजी से उसका खून निकलने लगा था। दर्द से वो चिल्लाता हुआ दूसरे वर्कर के पास आता है, कहता है जल्दी जल्दी मेरी मदद करो, खून निकल रहा है, दर्द हो रही है। तो वो लड़की उसकी मदद करने के लिए Chicken को जिस्म से अलग कर देती है जो अभी भी चिपका हुआ था, जिससे वो लड़का बेहोश हो गया था। तभी इधर मैनेजर भी आ जाता है और उसे मरा हुआ समझकर वर्कर लड़के को डांटने लगता है। फिर जैसे ही होटल का मालिक इधर आता है, उस लड़के को भी होश आ गई थी। उसे जिंदा पाकर होटल का मालिक कहता है कि Arbie इसे हॉस्पिटल लेकर जाएगा, जबकि बाकी सारे वर्कर्स अपना अपना काम करें। जख्मी वर्कर Arbie से शराब मांगता है। वो अब जैसी शराब उसके मुंह में डालता है, शराब जहर की तरह उबलने लगती है, जिससे अब उसकी मौत ही हो जाती है। अब होटल का मालिक Chicken से बनी कोई चीजें बाहर लाता है और प्रोटेस्ट वाले लोगों को मुफ्त में ही खाने के लिए देता है। हम देखते हैं कि Wendy की दोस्त जो अभी तक प्रोटेस्ट कर रही थी, एक ही पल में होटल की साइड पर हो जाती है और सभी के सामने Chicken खाने लगती है। ये देखकर कोई उसे कुछ नहीं कहता और उसे देखा देख बाकी सभी Chicken खाने लगते हैं। जो देख Wendy घबराई हुई थी, उसे कुछ समझ नहीं लगती कि आखिर इधर चल क्या रहा है। उसे परेशान देखकर होटल का मालिक उस पर जोर जोर से हंसने लगता है। फिर वो सारे लोगों को लेकर अपने होटल में आ गया था। अब यहाँ हम जान पाते हैं कि Wendy की दोस्त असल में इस होटल के मालिक के लिए ही काम कर रही थी और प्रोटेस्ट में इसीलिए शामिल थी ताकि प्रोटेस्ट को वो रुकवा सके। उन दोनों की ये सारी बातें चिपके चिपके Wendy ने भी सुन ली थी और उसे अब अपने दोस्त की असलियत पता चल जाती है। उसे गुस्सा आ गया था। अंदर जाकर वो अपने दोस्त से पूछ लेती है, धोखेबाज ऐसा क्यों किया तुमने? इस पर वो मुस्कुराते हुए कहती है कि मेरी दोस्त मुझे ऐसा करना पड़ा सिर्फ पैसों की वजह से। Chicken खाने की वजह से सभी लोगों की तबीयत खराब होने लगती है, हरे रंग की उल्टियाँ आने लगती है। Arbie उन्हें संभालने की कोशिश करता है पर उसे कुछ नहीं होता क्योंकि वो अकेला था और वहाँ इतने सारे लोग थे। उन सब की खराब हालत की वजह से Wendy होटल के मालिक पर गुस्सा करके उसे इल्जाम देने लगती है, पर वो कहता है कि इसमें मेरे Chicken का कोई मसला नहीं है। इस पर Wendy कहती है अच्छा चलो अगर ये बात है तो ये लो, तुम भी खाओ ये Chicken. और अब जैसे वो Chicken खाता है उसका पेट भी खराब हो जाता है। उसे अपने अंदर कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था। जैसे वो वॉशरूम में जाता है उसके अंदर से काफी बड़ा अंडा निकलता है जिसका साइज बहुत ही बड़ा था और देखते देखते उसके अंदर से डरावना सा Chicken ज़ॉम्बी बाहर निकलता है जो उड़ते उड़ते होटल के मालिक पर हमला कर देता है। वो उसके मुंह पर चिपक गया था पर वो उसे खुद से अलग करते करते उसकी गर्दन ही तोड़ देता है, जिससे उस Chicken ज़ॉम्बी की मौत हो जाती है। Wendy आकर Arbie से माफी मांग लेती है और अब इनकी एक बार फिर से सुलह हो जाती है। अब तभी उनके सामने वही वर्कर आ जाता है जिसे Chicken ने काट लिया था और अब वो भी एक Chicken ज़ॉम्बी बन गया था। काफी गंदा डरावना लग रहा था। उसके साथ साथ होटल का मालिक भी वायरस की लपेट में आ चुका था, जिससे अब उसके जिस्म में भी बदलाव आने लगती है क्योंकि इसने भी तो Chicken खाया ही था। अगले ही पल उसका पूरा जिस्म बदल कर Chicken ज़ॉम्बी बन जाता है। साइज उसका काफी बड़ा था, बड़े बड़े पंख आ गई थी। वो फिर होटल में तबाहियां मचाने लगता है। किचन में आकर वो मैनेजर का सर अपने मुंह से पकड़ लेता है और जिस्म से अलग करके बड़ी बुरी मौत उसे देता है। खून यहाँ भी निकलकर चारों तरफ फैल चुका था।
अब इस होटल में वो सारे लोग जिन्होंने यहाँ का Chicken खाया था Zombies बन गए थे और नॉर्मल यानी बचे हुए लोगों को बड़ी बेरहमी से बिल्कुल ऐसे मार रही थी जैसे इंसान Chicken का गोश्त काटते हुए मुर्गियों को मारते हैं, जैसे कि उबलते हुए पानी में डुबो कर, गला काट कर, चीर फाड़ करके वगैरह। और सब के सब इन्फेक्टेड लोग बेहद ही डरावने लग रहे थे। अब बस Arbie, Wendy, उनके दोस्त और एक वर्कर ही सही सलामत थे। वो यहाँ से निकलने की कोशिश कर रही थी, पर चारों तरफ तो वो ज़ॉम्बी फैले हुए थे। Zombies ने इन्हें देख लिया था और चारों तरफ से इन्हें घेर कर खड़े हो गई थी। फिर धीरे धीरे इनकी तरफ बढ़ने लगते हैं, लेकिन तभी इधर बड़ा Arbie आकर उन Zombies पर बहुत सारी गोलियां चला देता है, जिससे बहुत सारे Zombies मारे जाते हैं और ये देखकर बाकी वहाँ से पीछे हट गए थे। ये चारों लोग बड़े Arbie की तारीफ करते हैं और उसका शुक्रिया अदा करते हैं, लेकिन तभी इधर मैनेजर का Chicken ज़ॉम्बी आकर बड़े Arbie पर हमला कर देता है और उसकी नाक को दांतों से काट देता है। तब Arbie उसकी मदद करने के लिए गन लेता है और गोली चलाकर मैनेजर वाली ज़ॉम्बी को मार गिराता है। इसी बीच इनकी नजर होटल के बाहर इन्फेक्टेड लोगों पर जाती है जो तादाद में बहुत ज्यादा थे और होटल की तरफ ही बढ़ रहे थे। तब उन्हें रोकने के लिए Wendy होटल बंद होने का बोर्ड लगा देती है, जिससे सारे Zombies पलट कर वापस से जाने लगती हैं, क्योंकि उन्हें एक तरह का सिग्नल मिल गया था कि होटल अभी बंद है। बड़ा Arbie अब मैनेजर वाली ज़ॉम्बी की वजह से इन्फेक्टेड हो गया था और अब उसकी नाक भी मुर्गी जैसी बन गई थी। तब इधर एक औरत आकर कहती है कि मेरी बच्ची मिल नहीं रही, प्लीज उसे ढूंढो मेरे साथ मिलकर। जिस पर Wendy की दोस्त कहती है कि नहीं, हम ऐसा नहीं करेंगे, खुद ही ढूंढो ना अपनी बेटी को। जिसके बाद खुद वो मुर्गी वाला सूट पहनकर बाहर आ जाती है ताकि कोई ज़ॉम्बी उस पर हमला न कर दे। पर उसके सूट पहनने का भी कोई फायदा नहीं होता क्योंकि Zombies ने उसे पहचान लिया था कि ये इंसान है और चारों तरफ से उसे घेर लिया था। अंदर वो सारे लोग मिलकर बच्चे को ढूंढने लगते हैं। औरत खुद भी अपनी बेटी को ढूंढने के लिए एक कमरे में जाती है तो कोई इस पर हमला कर देता है और उसका सर काट के बाहर फेंकता है जो Arbie के हाथों में आके गिरता है। उसे दरअसल एक ज़ॉम्बी वर्कर ने मारा था जो बाहर आकर इन सब पर भी हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन अब की बार ये उसे पकड़ ही लेते हैं। Arbie उससे पूछता है कि बताओ इस वायरस को कैसे रोकें, तो वो एक ही लफ्ज बार बार बोलने लगता है, विस्की विस्की विस्की, यानी शराब। जो सुनकर Arbie को लगता है कि अभी भी वो शराब पीने के लिए ही मांग रहा है, तो उसे वो शराब पिला देता है, लेकिन शराब के उसके मुंह में जाते ही वो पिघलने लगता है क्योंकि शराब उसके लिए जहर बन गई थी और उसकी मौत हो जाती है। यानी कि शराब इन Chicken Zombies की कमजोरी है। पर Arbie को अभी भी इस बारे में समझ नहीं लगती। Wendy की दोस्त जो बाहर थी दोबारा से अंदर आ जाती है और घबराते हुए बताती है कि बाहर Zombies ने मुझे पहचान कर मुझ पर हमला कर दिया था। जिसे सुनकर Wendy जैसे उसके सर से मुर्गी का सर हटाती है तो ये देखकर वो काफी डर जाती है कि मेरी दोस्त भी अब ज़ॉम्बी बन गई है जो बेहद ही डरावनी लग रही है। वो Wendy पर हमला करके उसे मारने लगती है, जिस वजह से वो जोर जोर से चिल्लाने लगी थी। उसकी आवाज सुनकर Arbie यहाँ आ गया था और उसकी दोस्त को मारकर Wendy को बचाने की कोशिश करता है। जिस बीच बड़ा Arbie भी ज़ॉम्बी बनकर यहाँ आ जाता है और अब ये दोनों ही Zombies मिलकर इन्हें मारने लगते हैं, लेकिन ये दोनों उनसे बचकर जैसी शराब के एक ड्रम के पास आती है तो उन्हें सारी बात समझ लग जाती है कि वो ज़ॉम्बी वर्कर जो शराब मांग रहा था आखिर कहना क्या चाह रहा था। वो फिर बहुत सारे Zombies पर शराब डालकर उन्हें मारने लगती है। अंदर का एक ज़ॉम्बी होटल खुला होने का बोर्ड लगा देता है, जो देखकर सारे Zombies अंदर आने लगे थे। अब ये देखकर Arbie और Wendy डर गए थे, क्योंकि इतने सारे Zombies को मारने के लिए उनके पास शराब नहीं थी। भागकर वो वर्कर लड़की के पास जाती है और अब ये तीनों मिलकर एक स्टोर में आ चुके थे, जहाँ इन्हें उस औरत की बच्ची भी मिल जाती है, साथ ही बहुत सारे इन्फेक्टेड अंडे भी, जिनके अंदर से बहुत सारे Chicken Zombies के बच्चे बाहर निकल रहे थे। अब इन लोगों की तरफ एक काफी बड़ा Chicken ज़ॉम्बी आने लगता है, लेकिन इससे पहले कि वो इन्हें कुछ कहता खुद ही फट जाता है। उसके जिस्म के बहुत सारे टुकड़े हो गए थे, वो मारा जाता है। वर्कर लड़की बताती है कि सबकी जान बचाने के लिए मैंने एक बंदोबस्त किया है। उसने दरअसल अपने साथ टाइम बम बांधा हुआ था, जिसका टाइम बस खत्म होने ही वाला था। वो Arbie, Wendy और बच्ची को यहाँ से जाने का कहती है, जिनके बाहर जाते ही वहाँ एक काफी बड़ा धमाका होता है। धमाके में वर्कर लड़की, इन्फेक्टेड अंडे और सारे Chicken Zombies मारे जाते हैं, जिसके बाद वो दोनों बच्ची को गाड़ी में लेकर यहाँ से दूर जाने लगते हैं। लेकिन तभी बच्ची की तबीयत खराब होने लगती है और उसके पेट से एक इन्फेक्टेड अंडा बाहर आता है, जिसे देखकर तीनों ही काफी डर जाते हैं और जोर से चीख मार देते हैं। गाड़ी चलाने से Arbie का ध्यान भटक गया था, इसलिए उनका एक्सीडेंट हो जाता है। काफी बड़ा धमाका हो जाता है, कोई भी नहीं बच पाया और इसी दुख के साथ ही कहानी इधर ही खत्म हो जाती है।